manav sampada पर अवकाश कैसे लें, देखें पूरी प्रोसेस इस वीडियो में। online_leave अवकाश किस प्रकार से लें, आप पूरा प्रोसेस देखें, अंत तक इस वीडियो में जरूर बने। हेलो दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं DailyGrow यूट्यूब चैनल।
online अवकाश किस प्रकार से लें manav sampada पोर्टल के द्वारा, इस वीडियो में लोग पूरा इसको कवर करने वाले हैं, इसलिए आप वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहें। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले क्या करेंगे हम, इस यहाँ पर एक जो क्रोम ब्राउज़र है लगभग वो सभी मोबाइल्स में आपको मिल जाता है, जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे। तो इस क्रोम ब्राउज़र के द्वारा हम आपको अवकाश लेने का तरीका बताएंगे, क्योंकि ये ब्राउज़र लगभग सभी मोबाइल्स फ़ोन्स में मिलता है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इस क्रोम ब्राउज़र को क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करोगे आपके पास एक न्यू इंटरफेस ओपन होकर के आ जाएगा। जैसे ही आपके साथ पास में न्यू इंटरफेस आएगा, आप उसमें क्या करें, उसके सर्च ब्राउज़र में क्लिक करके यहाँ पर manav sampada लिख दें, जैसा कि आप ऊपर देख पा रहे होंगे। जैसे ही manav sampada लिखेंगे और manav sampada लिखने के बाद में इसे सर्च कर देंगे, सर्च बटन पर प्रेस कर, जैसे ही आप प्रेस करेंगे, सर्च करेंगे, उसके बाद में आपके पास एक नया पेज ओपन होकर आ, तो इस प्रकार का एक पेज आपके सामने ओपन होगा। और इस पेज में जो आप पहली वाली सर्च ऑप्शन देख पा रहे होंगे, यहाँ पर लिखा हुआ है E H R M S dot U P S D C dot G O V dot in और manav sampada और डैश आदेश। तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप सीधे manav sampada पोर्टल की मेन वेबसाइट में पहुँच जाएंगे। तो इसको क्लिक करते हैं और देखते हैं। तो ये हमारा manav sampada पोर्टल की मेन वेबसाइट आ गई है यहाँ पे। अब यहाँ पे आप जो लिखा हुआ है यहाँ से देख पा रहे होंगे E H E H R M S login. तो यहाँ से क्लिक करके आप लॉगिन करेंगे। या सबसे पहले आप क्या कर, करेंगे, यहाँ पर टॉप पर चले जाएंगे। टॉप पर जो ऊपर आप थ्री डॉट्स देख रहे होंगे, इन पर क्लिक करेंगे और अपने ब्राउज़र को डेस्कटॉप मोड में कर लेंगे, जिससे कि आपको व्यू सही होगा मोबाइल का और वेबसाइट का व्यू सही रहेगा, साथ ही साथ समझ में भी अच्छे से आ जाएगा। तो इसको सबसे पहले हम क्या करते हैं, थ्री डॉट्स पर क्लिक करने के बाद में इसे हम डेस्कटॉप मोड में चेंज कर लेते हैं। तो जैसे ही हमने इसको चेंज कर लिया तो इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने ओपन होगा। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये E H R M S login आ रहा है, इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम क्लिक करेंगे वैसे ही मेरे सामने एक लॉगिन पेज ओपन होकर के आ जाएगा। अब ये हमारे पास लॉगिन पेज ओपन होकर के आ गया है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे क्या क्या डिटेल्स यहाँ पर हमें फिल करनी है। सबसे पहले आपको यूजर डिपार्टमेंट यहाँ से चयन करना है, यूजर आईडी, manav sampada आईडी जो होती है और उसका पासवर्ड डालना है। उसके बाद में ये आप कैप्चा टेक्स्ट देख पा रहे हैं, उसको नीचे फिल करना है। तो इसको हम फिल कर लेते हैं और आगे देखते हैं। तो यहाँ पे हमने ये सभी पॉइंट्स को भर लिया है, देख पा रहे होंगे Basic Shiksha एजुकेशन, बेसिक एजुकेशन हमारा जो डिपार्टमेंट है। उसके बाद में यूजर आईडी मैंने अपनी डाल दी है, पासवर्ड डाल लिया है, कैप्चा कोड फिल कर लिया। अब उसके बाद में लॉगिन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम लॉगिन पर क्लिक करेंगे वैसे ही मेरे सामने एक नया इंटरफेस यानी कि होम पेज आ जाएगा, जहां पर हमारा मानव संपदा पर अकाउंट क्रिएट है। तो इस प्रकार से आप देख पा रहे होंगे ये हम मानव संपदा के मेन पेज पर, जहां पर हम लॉगिन हो चुके हैं, प्रोफाइल पेज पर आ गए हैं और ऊपर आप लॉग आउट, ये आप देख पा रहे होंगे ऊपर लॉग आउट लिख करके आ जाएगा। जैसे ही आप मेन पेज पर आएंगे, यहाँ पर ऊपर जो सर्कल में हम आपको दिखा रहे हैं, तो यहाँ से अब आपको क्या करना होगा, अब आपको एक छोटा सा काम करना है। यहाँ पर जो लीव मॉड्यूल है, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे मैंने इसको घेर के रखा है लीव मॉड्यूल, इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे वैसे ही आपके सामने एक नया वीडियो आएगा, सॉरी नया पेज ओपन होकर के आ जाएगा। इस प्रकार का आपके पास एक नया पेज ओपन होगा और इसमें दो पॉइंट होंगे। यहाँ पे जैसे आप देख पा रहे हैं माई लीव और अदर लीव। यहाँ पे आपको माई लीव पर क्लिक करना है। जैसे ही आप माई लीव पर क्लिक करेंगे वैसे ही आपके सामने एक और नया पेज ओपन होगा इस प्रकार से। तो इस प्रकार से ये नया पेज ओपन होगा और इसमें कई एक पॉइंट्स होंगे जिन्हें आप देख पा रहे होंगे। सबसे पहले है अप्लाई लीव, फिर व्यू बैलेंस, उसके बाद में व्यू एप्लीकेशन स्टेटस, उसके बाद में कैंसिल लीव, उसके बाद में लीव अर्ली ज्वाइनिंग, उसके बाद में सेंड ज्वाइनिंग रिक्वेस्ट और कैलेंडर। अब हमें यहाँ पर सिर्फ एक पॉइंट देखना है कि अप्लाई लीव, लीव को अप्लाई कैसे करना है। इस वीडियो में हम इसी को कवर करने वाले हैं, तो इसलिए सबसे ऊपर वाले ऑप्शन को यानी अप्लाई लीव पर क्लिक करेंगे। जैसे ही अप्लाई लीव पर क्लिक करेंगे फिर से एक हमारे सामने नया पेज ओपन होगा। तो ये हमारे पास एक नया पेज ओपन होकर के आ गया जिसे आप देख पा रहे होंगे। यहाँ पर जो एंट्री करना है, सबसे पहले रिपोर्टिंग ऑफिसर मैंने ऑलरेडी पहले ही से अपने हेड को चुन रखा है, इसलिए उनका नाम और आईडी आ रहा है। दूसरे नंबर पे लीव टाइप है, यहाँ से सिलेक्ट करेंगे हम। उसके बाद में कब से कब तक हमें छुट्टी लेनी है वो यहाँ पर, उसके बाद नंबर ऑफ डेज यहाँ पर लिखना है। यहाँ पर leave prefix, leave suffix, ground which leave leave applied for, इसके भरने के लिए इतना कोई आवश्यक नहीं है। उसके बाद में सीधे सबमिट पर जाएंगे। तो देखते हैं इनको हम भरते हैं पहले और उसे थोड़ा डिटेल में बता देते हैं। तो सबसे पहले हम जब यहाँ से लीव, यहाँ पे हम सिर्फ casualLeave की बात कर रहे हैं, casualLeave को लेना सीख रहे हैं, इसलिए casualLeave जो आप देख पा रहे हैं इस पर क्लिक करेंगे और जैसे ही हम क्लिक करेंगे वैसे ही हमारे पास ये सिलेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ से हमने ये casualLeave सिलेक्ट कर लिया। हमें 20 तारीख, 20 फरवरी का अवकाश लेना है, 20 तारीख भी यहाँ से सिलेक्ट हो गया। नंबर ऑफ डेज एक दिन का अवकाश चाहिए, एक दिन हो गया। उसके बाद में लीव प्रेफिक्स डे, सबसे पहली बात लीव प्रेफिक्स डे ये क्या होता है, तो जब आप अवकाश ले रहे हैं, सपोज that जैसे इसी में 20 तारीख को हमें अवकाश लेना है तो 19 तारीख के लिए प्रेफिक्स 19 तारीख के लिए है, जबकि 7 नंबर पर जो Suffix day है वो आपका 21 तारीख के लिए है। तो 19 तारीख को यदि कोई अवकाश था या अवकाश है या संडे है या कुछ और है, तो उसके लिए जीरो एक बार देते, दो छुट्टियां रही होती पहले तो दो बार देते। और उसी प्रकार से लीव Suffix day, जिस दिन आप अवकाश ले रहे हैं उसके ठीक बाद में यदि आपका कोई अवकाश है तो उसकी संख्या भरनी है। तो हमारा संडे पड़ेगा इसलिए हम Suffix में एक भरेंगे, जबकि Prefix में शून्य भरेंगे क्योंकि जिस दिन हम अवकाश ले रहे हैं उससे पहले कोई अवकाश नहीं है। तो ये भरने के बाद में यहाँ से हम सबमिट करेंगे और जैसे ही सबमिट करेंगे वैसे ही देखते हैं, जैसे ही सबमिट करेंगे वैसे ही मेरे सामने ये लिख करके आ जाएगा आर यू श्योर, और यहाँ पर कैंसिल और एक साइड में ओके लिख करके आएगा। तो यहाँ से हम ओके पर क्लिक कर देंगे और जैसे ही ओके पर क्लिक करेंगे यहाँ से आप लिख करके आपके सामने आ जाएगा लीव अप्लाइड सक्सेसफुली। फिर से इसको ओके, ओके करेंगे, जैसे ही ओके करें जैसे ही ओके करेंगे फिर से आप इस पेज पर वापस लौट आएंगे। अब हम इस ये अवकाश हमारा अप्लाई हुआ या नहीं हुआ इसको देखना है, तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, फिर से हम लीव मॉड्यूल पर जाएंगे, जो आप ऊपर देख पा रहे होंगे ये जो लीव मॉड्यूल लिखा हुआ है, यहाँ पर फिर से हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर क्लिक करने के बाद में तो यहाँ पर लीव मॉड्यूल पर पुनः क्लिक करेंगे तो वैसे ही मेरे सामने क्या ये माई लीव माई लीव को क्लिक करेंगे, उसके बाद में ये ओपन होकर के आ जाएगा। अब यहाँ पे हम एक जो पॉइंट है हमारा व्यू एप्लीकेशन स्टेटस, इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे वैसे ही मेरे सामने व्यू एप्लीकेशन स्टेटस की पूरी लिस्ट ओपन होकर के आ जाएगी। तो इस प्रकार से ये व्यू एप्लीकेशन स्टेटस की लिस्ट आ गई। यहाँ से आप देख पा रहे होंगे फर्स्ट नंबर पर यहाँ पर साफ-साफ लिखा है जो रेफरेंस नंबर सबसे पहले casualLeave मैंने लिया है वो लिखा है, उन्नीस तारीख को अप्लाई की है, बीस तारीख से बीस तारीख तक की छुट्टी लेनी है और लीव स्टेटस पेंडिंग शो हो रहा है। और इसके बाद में ये आगे हेड का नाम लिखा हुआ है और पीछे जब ये वहाँ से अप्रूव कर देंगे तब यहाँ पर अप्रूव्ड लिख करके आ जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और साथ ही अपने शिक्षक साथियों में शेयर ज़रूर करें।